Students, welcome back to Blueprint Digital. मैं हूं आपकी अपनी शालिनी मैम। तो स्टूडेंट्स, मैं इस चैप्टर की इंप्रूवमेंट ऑफ फूड रिसोर्सेज की लास्ट वीडियो के साथ आई हूं। बट इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करूं, प्लीज़ अभी तक जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है सब्सक्राइब करें, और आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें। कोई भी आपकी क्वारी हो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर मेरे को भेज सकते हैं, ठीक है। इससे पहले वाली वीडियो में हमने कैटल फार्मिंग के बारे में पढ़ा था। तो कैटल फार्मिंग के लिए हमारे को क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती है और उनकी एग्जॉटिक ब्रीड और इंडियन ब्रीड्स के बारे में मैंने आपको बताया था। तो कैटल फार्मिंग से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स थे वो हमने सब उसमें कवर किए थे। इस वीडियो के अंदर मैं आपके तीन टॉपिक्स कवर करूंगी, poultry farming के ऊपर, फिशिंग के ऊपर, फिश फार्मिंग के ऊपर एंड पाइसीकल्चर होता है जो, और थर्ड है बी कीपिंग के ऊपर। तो ये तीन टॉपिक्स हमारे को कवर करने हैं। तो जल्दी से आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं poultry farming की। poultry farming के अंदर क्या क्या आता है? poultry farming के अंदर जो होता है, it is undertaken to raise domestic fowls, ducks, geese, turkey etcetera for eggs and poultry meat production. तो ये हम किस लिए करते हैं? ताकि हम जो डोमेस्टिक फाउल्स हैं, डक्स हैं, गीज को हम रेज कर सके। रेज का मतलब है उन्हें रियर कर सके, ग्रो कर सके। उन्हें हम इसलिए पालते हैं। रेज करने का मतलब है पालना, ठीक है ना, बड़ा करना। तो उसलिए पालते हैं। कौन कौन से उनको बर्ड्स को, फाउल्स को, डक्स को, गीज को, ये सब पोल्ट्री के अंदर आती है। टर्की को किस लिए हम उनको पालते हैं? या तो हमारे को उनसे एग्स चाहिए या फिर उनका मीट चाहिए हमारे को। नॉनवेज जो खाते हैं वो ऑब्वियसली पोल्ट्री मीट के ऊपर भी काफी डिपेंडेंट होते हैं। तो हम एग्स और पोल्ट्री मीट प्रोडक्शन के लिए हमारे को इनको रेज करना पड़ता है। Then improve poultry breeds are developed and farm for. अब जो इम्प्रूव ब्रीड होती है ये दो कैटेगरी में डालेंगे हम। इनकी इंप्रूवमेंट क्यों करते हैं, इनकी ब्रीड्स को क्यों हम इम्प्रूव करने की जरूरत होती है? ये क्योंकि दो कैटेगरीज में होते हैं। दो कैटेगरीज कौन सी है? एक होती है लेयर्स, एक होती है ब्रॉयलर्स। लेयर्स वो होते हैं जो एग ले करते हैं, लेयर्स एग ले करने वाले, तो वो जितने भी हमारी पोल्ट्री के एनिमल्स होते हैं सब इसके अंदर आते हैं। एंड ब्रॉयलर्स जिनको हम मीट के लिए रियर करते हैं, मीट के लिए हम रेस करते हैं, ठीक है, जिनका हम मीट ईट करते हैं, तो वो सारी कैटेगरी किसके अंदर आती है? ब्रॉयलर्स के अंदर। तो इनकी ब्रीडिंग हम दो कैटेगरीज में करते हैं। एक तो होते हैं ब्रॉयलर, अब मीट किसका अच्छा होगा, जिसका फ्लेश, जिसके ऊपर बॉडी के ऊपर ज्यादा अच्छा मिले हमारे को, ठीक है ना। और एग लेयर्स जो होते हैं वो जो एग ले अच्छी तरह से प्रॉपर ज्यादा क्वांटिटी में कर सकें, ठीक है, वो।
अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है? तो पहली चीज तो हमारे को ये समझ में आ गई कि हम इनकी ब्रीड की इंप्रूवमेंट करते हैं किस लिए, दो कैटेगरीज के बेसिस पे करते हैं। एक होते हैं लेयर्स जो एग ले करते हैं, लेयर्स एग ले करते हैं, ब्रॉयलर्स जिनको हम मीट के लिए रेज करते हैं। तो अब एग ले करने वाले, egg laying bird managed for the purpose of getting egg. Egg laying जो मैमल्स होते हैं, बर्ड्स होती हैं, सॉरी मैमल्स बोल रही, बर्ड्स होती हैं, उनको हम किस लिए रेज करते हैं? ताकि हमारे को उनसे एग्स मिल सके। तो वो बर्ड्स जिनको हम रेज करते हैं for getting eggs comes under the category of layers. Broilers कौन से होते हैं? मेंटेन फॉर गेटिंग मीट। हम उनको किस लिए मेंटेन करते हैं? ताकि हमारे को उनसे मीट मिल सके। तो जिन पोल्ट्री एनिमल से हमारे को, बर्ड से हमारे को मीट मिलता है, वो सारे ब्रॉयलर्स के अंदर आते हैं। This is the first difference. Then start producing eggs at the age of 20 weeks. जब इनकी एज 20 वीक्स की हो जाती है तभी एग्स ले करना शुरू कर देते हैं। They are raised up to 6 to 7 weeks. इनको 6 से 7 वीक तक हम रेज करते हैं और उसके बाद इन्हें मार्केट में सेंड कर दिया जाता है for the meat production. So 6-7 weeks around 2 months हो गए समझ लीजिए, ठीक है, और 20 वीक्स अराउंड हमारे हो गए 4 मंथ्स। तो इनको हमारे को ज्यादा टाइम लगता है एग लेइंग जब ये स्टार्ट करते हैं इतना मैच्योर होने के लिए। Then require enough space and adequate lighting. ये वाले जो लेयर्स होते हैं इनको बहुत ज्यादा स्पेस चाहिए होती है ताकि एग लेइंग प्रॉपर कर सकें, और इनको लाइटनिंग की भी जरूरत होती है, तो टेम्परेचर मेंटेन करने की भी जरूरत होती है। लाइटनिंग का मतलब यहाँ पर है क्योंकि जितना बॉडी टेम्परेचर होगा उतना ये हीट प्रोड्यूस कर सकेंगे and they can easily lay the eggs. तो अच्छी स्पेस चाहिए होती है लेयर्स को और अच्छी लाइटनिंग की जरूरत पड़ती है। Require condition to grow fast and low. इनको ज्यादा, इससे हमारे को ज्यादा कंडीशन इनकी ऐसी नहीं चाहिए कि हमारे को बहुत लाइट होनी चाहिए या यहाँ पर बहुत ज्यादा स्पेस। ये जल्दी ग्रो कर जाते हैं क्योंकि आपको मैंने बताया 6 to 7 weeks के अंदर ग्रो कर जाते हैं, तो बहुत बहुत जल्दी ग्रो कर जाते हैं, तो इनका जो मोर्टेलिटी रेट होता है वो लो होता है, तो यानी कि बहुत जल्दी रेज कर जाते हैं, बड़े हो जाते हैं। इसलिए हमारे को कंडीशन जो होती है वैसी चाहिए होती है ताकि ये जल्दी ग्रो कर सके। Require feed with vitamin. अब इनकी जो फीडिंग होती है उसके अंदर क्या क्या चीजें चाहिए होती है? इनके खाने में हमारे को वाइटामिन, मिनरल्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की जरूरत पड़ती है ताकि ये प्रॉपरली एग ले कर सके। इनके फीड के अंदर ये इंक्लूड होता है और बहुत अच्छी फीड इनको चाहिए होती है। इनकी फीड जो होती है वो प्रोटीन में, फैट्स में, विटामिन ए और विटामिन के में रिच होती है। तो these are the basic difference between layers and broilers. समझ में आ गया? तो लेयर्स वो होते हैं जो एग ले करते हैं, ब्रॉयलर्स वो होते हैं मीट के लिए ग्रो करते हैं। इनको 20 वीक्स की एज पे एग्स ले करना शुरू कर देते हैं। 6 to 7 weeks के बाद हम इन्हें मार्केट में सेंड कर देते हैं for their meat production. Then इनको ज्यादा स्पेस चाहिए होती है, नॉर्मल कंडीशन में भी ग्रो कर जाते हैं, और इनकी फीड के अंदर विटामिन, मिनरल्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की ज्यादा क्वांटिटी चाहिए होती है। इनकी जो फीड होती है वो प्रोटीन, फैट्स और विटामिन ए और के में रिच होती है।
ठीक है, अब इसके बाद हम देखते हैं इनकी वैरायटी इंप्रूवमेंट के लिए क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए। ओके, अभी हमने ब्रॉयलर्स और लेयर्स के बारे में मैंने आपसे डिस्कस किया, क्या डिफरेंस होता है उनके बीच में, क्या डाइट में डिफरेंस होता है और कितना उनको टाइम लगता है रेस करने के लिए। अब हम बात करते हैं वैरायटी इंप्रूवमेंट की। The cross breeding between Indian, यहाँ पर भी इंडियन और फॉरेन ब्रीड्स जो होती हैं जिनको हम एग्जॉटिक ब्रीड्स कहते हैं, इंडियन ब्रीड जैसे एजल है और फॉरेन ब्रीड लेगहॉर्न है, तो इन दोनों का क्रॉसिंग ओवर कराया जाता है इनकी इंप्रूवमेंट के लिए, ब्रीड इंप्रूवमेंट के लिए, ठीक है, वैरायटी इंप्रूवमेंट के लिए। तो हम कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स ध्यान में रखते हैं जब हम इनकी वैरायटी इंप्रूवमेंट कराते हैं, जब हम इनकी क्रॉस ब्रीडिंग कराते हैं, तो कौन कौन सी वैरायटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज इसको स्टार मार्क कर लीजिए कि कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स हमारे को दिमाग में रखने होते हैं। Number 1, number and quality of chicks, quality और नंबर ऑफ चिक्स जो हम चाहिए होती है। Dwarf broiler parent for commercial chick production, मतलब जो जितने ज्यादा नंबर या ऑफ चिक्स प्रोड्यूस कर सके वो उतना अच्छा है, और क्वालिटी जिसकी ज्यादा होगी उतनी अच्छी है। तो उसके जितने ज्यादा चिक्स प्रोड्यूस करेंगे मीट के लिए उतना ज्यादा हेल्पफुल है भाई, ठीक है ना, मीट प्रोडक्शन उतनी ज्यादा होगी। तो ये चीज चेक करते हैं कि कम टाइम के अंदर कौन ज्यादा चिक्स की प्रोडक्शन करता है, और उनकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, फ्लैशी होने चाहिए। Dwarf broiler parent for commercial chick production, जो जितने ज्यादा ड्वार्फ पेरेंट होंगे उतना अच्छा उनका चिक प्रोडक्शन होता है, छोटे जो पेरेंट्स होते हैं उनका। समर एडेप्टेशन का कैपेसिटी, इन लोगों को क्योंकि इनके फेदर्स बहुत होते हैं तो इन्हें गर्मी बहुत लगती है, तो जो जितना समर में अपने आप को अडेप्ट कर सकता है, मतलब सर्वाइव कर सकता है, वो उस चीज पे ध्यान दिया जाता है, उस ब्रीड के ऊपर ध्यान दिया जाता है, क्योंकि गर्मी लगती है तो उनको कि अपने आप को समर के अंदर अपने आप को अडेप्ट कर सके। लो मेंटेनेंस रिक्वायर्ड, जिसकी मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट कम हो, मतलब कम मेंटेनेंस के अंदर भी वो हेल्दी टेम्परेचर, प्लेस, किसी भी जगह पे वो सर्वाइव कर सके, तो उनकी मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट इतनी ज्यादा ना हो। Reduction in the size of the egg laying bird, तो इस चीज पे ध्यान रखते हैं जो एग लेइंग बर्ड होती है उनका साइज जो है वो छोटा होना चाहिए, with ability to utilize more fibrous cheaper diets using agricultural by products. और उनके अंदर एक कैपेबिलिटी हो, जो भी हम एग लेइंग जो बर्ड्स हैं, एग लेइंग बर्ड्स हो गई हमारी लेयर्स, तो लेयर्स के लिए हमारे को क्या चाहिए, छोटा साइज होना चाहिए। उससे क्या होगा, एक तो एग जब वो ले करेंगे तो आराम से उसके ऊपर उसको ले कर सकते हैं, क्योंकि ज्यादा बड़े होंगे तो ऊपर से एग्स गिरने में थोड़ा सा वो रहता है। तो ability to utilize more fibrous, और उनका साइज छोटा होना चाहिए एग लेइंग बर्ड का। दूसरा, ability to utilize more fibrous cheaper diets, तो उनके अंदर इतनी एबिलिटी होनी चाहिए कि वो ज्यादा फाइब्रस और सस्ती डाइट्स के ऊपर सर्वाइव कर सके, ठीक है। और वो सस्ती और चीपर और फाइब्रस डाइट्स हमारे को किससे मिलेंगी, जो एग्रीकल्चरल बाय प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है ना। एग्रीकल्चर के जो बाय प्रोडक्ट्स हमारे रह जाते हैं, जो ग्रेन्स में से रह जाते हैं, उनके ऊपर वो सर्वाइव कर सके। So these are the qualities और characteristics on which we should focus while doing the variety improvement of the broilers and layers.
ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है कि मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस हमारे को क्या क्या करनी चाहिए ड्यूरिंग the poultry farming, यानी कि poultry farming करते टाइम हमारे को किन किन चीजों पे ध्यान देना चाहिए। ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि जैसे मैंने आपको कैटल फार्मिंग के टाइम पे भी बताया था कि कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं, जैसे उनकी शेल्टर के लिए हमारे को क्या क्या चीजें देखनी चाहिए, वैसे ही हमारे को poultry farming के टाइम पे भी कुछ मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस करनी होती है, कुछ चीजों का ध्यान रखना होता है। अब वो क्या है? Maintenance of temperature, this is very important point. Temperature अगर मेंटेन नहीं होगा तो एग लेयर्स के लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्टी है। ठीक है, तो they can't lay egg properly, तो टेम्परेचर हमारे को मेंटेन करके रखना पड़ता है। बहुत ज्यादा गर्मी नहीं होनी चाहिए, बहुत ज्यादा ठंड नहीं होनी चाहिए, बहुत ज्यादा गर्मी में भी ये सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। प्रॉपर फीडिंग, खाना इनका प्रॉपर होना चाहिए। मैंने डाइट्स पहले पीछे डिस्कस करी है, प्रोटीन रिच डाइट होनी चाहिए, फैट रिच डाइट होनी चाहिए, न्यूट्रिएंट्स मिलने चाहिए। तो लेयर्स के अंदर अलग होती है, फिर उनके अंदर विटामिन्स, मिनरल्स, ये सब उनको जरूरत होती है। तो डाइट के ऊपर हमारे को प्रॉपर ध्यान देना होगा उनका। Prevention and control of disease and pest, तो डिजीजेज और पेस्ट से हमारे को, जैसे बर्ड फ्लू का आपको पता है, बर्ड फ्लू बहुत ही ज्यादा इन्फेक्शियस डिजीज है, तो उसके ऊपर हमारे को इस तरह की बहुत सारी डिजीज है जिससे हमारे को इनसे प्रिवेंट करके रखना होता है। तो इसके लिए प्रॉपर वैक्सीनेशन, टाइमली सब कुछ उनको प्रिवेंट करने के लिए हमारे को ध्यान देना पड़ता है। वहाँ के एनवायरमेंट का ध्यान रखना पड़ता है, क्लीनलीनेस का ध्यान रखना पड़ता है कि इस टाइप का भी कोई इन्फेक्शन उनको कॉज ना करे। Then proper housing facilities have in hygienic condition, clean and clean उनका एरिया होना चाहिए जहां पर हम उनको रख रहे हैं उनको, ताकि जो रेज हो तो वो बहुत ही specially for the egg layers and both दोनों के लिए ही, ब्रॉयलर्स के लिए भी, क्योंकि उनका मीट हम यूटिलाइज करते हैं, तो बिल्कुल हाइजीनिक कंडीशन में उनको हमारे को रेज करना चाहिए ताकि उनकी ग्रोथ और वो अच्छी हो। तो I hope आपको ये फोर इंपॉर्टेंट जो मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस हैं इन पे हमारे को ध्यान देना चाहिए। टेम्परेचर मेंटेन होना चाहिए, प्रॉपर फीडिंग होनी चाहिए और डिजीजेस और पेस्ट के ऊपर कंट्रोल करना चाहिए, और हाउसिंग फैसिलिटी जहाँ पर हाइजीनिक कंडीशन मतलब क्लीनलीनेस होना चाहिए उस एरिया में हमारे को ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पर हम खत्म करते हैं poultry farming. Now let's come to the fish culture के ऊपर हम अभी आते हैं, पाइसी कल्चर के ऊपर हम अभी आते हैं, जो हमारा नेक्स्ट है fish farming. Okay students, next topic हम इसमें कवर कर रहे हैं fish production. fish production के अंदर हम किसका ऑब्वियसली किसकी प्रोडक्शन कर रहे हैं, फिश की प्रोडक्शन कर रहे हैं। अब फिश जो है वो है मैक्सिमम सोर्स ऑफ प्रोटीन होती है, उसके अंदर जो प्रोटीन की सोर्स होती है वो मैक्सिमम होती है। एनिमल प्रोटीन अगर हमारे को चाहिए तो वो फिश के अंदर मिलता है, फिश या एग। तो एग तो यूजुअल सोर्स है ही है, बट सबसे ज्यादा जो चीप सोर्स ऑफ प्रोटीन होता है that is fish. So it is the cheapest source of animal protein.
fish production दो तरीके की होती है, फिन ट्रू fish production और शेल फिश। इन दो तरीके की फिशेस की हमने कैटेगरीज डिवाइड की हुई है। अब फिन ट्रू फिश के अंदर कौन सी आती है? कार्टिलेजिनस, जिनके अंदर कार्टिलेज होता है, ठीक है, एंड बोनी फिश जिनके अंदर बोन्स होती है। ये दो कैटेगरीज में डिवाइडेड है। fish production दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं हम, उनके अंदर कौन कौन से आते हैं? एक आते हैं शेल फिश, जिनके वो फिश जिनके ऊपर वो एक्वेटिक एनिमल जिनके ऊपर शेल होते हैं, जैसे कि प्रॉन्स एंड मॉलस्क, तो इनकी फिशिंग हो गई एक तो, और एक वो हो गए जो कार्टिलेजिनस होते हैं या बोनी फिशेज होती हैं, तो उनको हम फिन टू फिश के अंदर कैटेगरी में डालते हैं, और इनको हम प्रॉन्स एंड मॉलस्क को हम शेल फिश के अंदर। तो दो तरीके की fish production हो गई। उसके बाद आता है वेज ऑफ ऑब्टेनिंग फिश। अब कौन से तरीके होते हैं जिससे हम फिश को ऑब्टेन कर सकते हैं? दो तरीके से फिशिंग होती है। एक होती है कैप्चर फिशिंग। कैप्चर फिशिंग हो गई हमारे नेचुरल रिसोर्सेज में से, जैसे सी वाटर हो गया, फ्रेश वाटर, फ्रेश वाटर क्या हो गया, रिवर, पॉन्ड्स, कैनाल्स, इन सब से जो हम फिशिंग करते हैं थ्रू नेट्स, मछुआरे जो फिशिंग करते हैं, ठीक है ना। इसके लिए हम उनको ग्रो नहीं कर रहे, they are naturally available in the sources. इन सारे सोर्सेज के अंदर वो नेचुरली ही रियर हो रही है, अपने आप ग्रो कर रही है, अपने आप को रेज कर रही है, ठीक है। तो वहां से हम इन फिश को जब कैप्चर करते हैं, कैचिंग करते हैं, फिशिंग करते हैं, जिसे सिंपल कहते हैं, जो मछुआरे करते हैं, फिशरमैन करते हैं, बोट्स लेकर जाते हैं, नेट्स लेकर जाते हैं, तो मॉडर्न टेक्निक्स भी आ गई है फिशिंग करने के लिए। तो वो जो होती है that is called capture. Fish को कैप्चर करना यानी उनको पकड़ना, फिश को जो नेचुरल है, हम उन्हें ग्रो नहीं कर रहे हैं, वो नेचुरली नेचर के अंदर अपने आप रियर हो रही है और हम उन्हें कैप्चर कर रहे हैं, that is called capture fishing from natural resources. और वो नेचुरल रिसोर्सेज से होती है, सी वाटर से करते हैं, समुद्र में जाते हैं मछुआरे, फिशरमैन, उनको बोट से अपने नेट्स वगैरह लेकर पूरी तैयारी के साथ, तो वो नेचुरल रिसोर्सेज से हमारे को मिलती है। तो ये सारी आती है कैप्चर फिशिंग के अंदर। दूसरी होती है कल्चर फिशिंग। कल्चर फिशिंग के अंदर हम क्या करते हैं, पहले हम इनको ग्रो करते हैं, रियर करते हैं, कल्टीवेट करा, जो हमारे को इनकी वैरायटी चाहिए उसको कल्टीवेट करा, रियर करा, ग्रो करा, हार्वेस्ट करा। हार्वेस्टिंग जैसे क्रॉप्स का होता है ना स्टेप, बिल्कुल सेम वही स्टेप इसके अंदर फिश का भी होता है, cultivating, rearing, harvesting of fish. तो उनको हम पहले ग्रो करते हैं, एग्स ले, उनको एग्स को हम स्टोर करते हैं, उनको अच्छा उनका टेक केयर करते हैं, उनको रियर करते हैं ताकि उनको प्रॉपर फीडिंग देते हैं ताकि वो ग्रो कर सके, प्रॉपर एनवायरनमेंट देते हैं और उनकी हार्वेस्टिंग करते हैं फिश की। तो that is culture fishing, okay, इसे हम कहते हैं कल्चर फिशिंग। तो ये दो तरीके की हो गई। I hope यहाँ तक तो समझ में आ गया आपको कि cheap source of animal protein है, फिन ट्रू फिश होती है जिसके अंदर कार्टिलेजेस और बोनी फिश आती है, और जिनके ऊपर शेल्स होते हैं उन्हें हम शेल फिश के अंदर कैटेगरी में डालते हैं, जिसका एग्जांपल है प्रॉन्स एंड मोलस्क। दो तरीके की फिशिंग हो गई, हम फिश को ऑब्टेन कर सकते हैं एक तो कैप्चर करके नेचुरल सोर्सेज से, और एक उनको हम कल्चर करके, पहले उन्हें ग्रो करें और फिर हम उसको यूज कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, fish production हम कर रहे हैं, तो इसके अंदर नेक्स्ट है हमारा पाइसिकल्चर। तो पाइसिकल्चर बेसिकली क्या होता है? कल्टीवेट करना, रियर करना, हार्वेस्ट करना फिश को, तो that includes pisciculture. इस पूरे प्रोसेस को हम कहते हैं पाइसिकल्चर। तो पाइसिकल्चर एक वर्ड तो एक समझ लीजिएगा, पाइसिस जो होती है that is related with fish. Fish का जो होता है साइंटिफिक नेम होता है वो पाइसिस, जो उनकी वो होती है क्लास होती है that is Pisces, तो उसको कहा जाता है, तो उसी के नाम पे पाइसिकल्चर पड़ा है। तो इनको कल्टीवेट करना, रियर करना, हार्वेस्ट करना is known as pisciculture. अब ये टाइप्स ऑफ फिशरीज कौन कौन सी है? नंबर 1 है मेराइन फिशरी। मेराइन फिशरी के अंदर हम क्या करते हैं? Include capture fisheries of oceans and seas. तो ओशन और सीज की हम इसके अंदर जितनी भी फिश होती है जो इनको हम कैप्चर करेंगे या फिर हम उनको रियर करेंगे फ्रेश, जो कैप्चर फिशिंग आती है इसके अंदर बेसिकली, सॉरी। तो कैप्चर फिशिंग में क्या मतलब हम उसको पकड़ते हैं, जैसे फिशरमैन नेट से इनको कैप्चर करके लाते हैं, वो सारी मेराइन फिशरी के अंदर आती है। तो इसके अंदर पहली हो गई फ्रेश वाटर और दूसरी होती है ब्रैकिश वाटर। तो पहली हो गई हमारी मेराइन फिशरी, जिसके अंदर फिशरमैन कैप्चर करते हैं साइंटिफिक मेथड से या फिर नेट से या जो भी ओल्ड मेथड्स होते हैं ऑफ कैप्चरिंग the fish, वो इसके अंदर कैटेगरी आती है। पहली हो गई। ये आगे फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, fresh water and brackish water fishery. Fresh water के अंदर हमारी हो गई, उनको कैप्चर भी करना और कल्चर भी कर सकते हैं, ठीक है। फ्रेश वाटर में पॉन्ड्स में, रिवर्स में, छोटे एरियाज में, ठीक है। एक आपने फार्म बना लिया, फिश फार्म बना लिया वहां पर, तो ये दोनों तरह की कैटेगरीज इसके अंदर आ सकती है, कैप्चर भी कर सकते हैं और कल्चर भी कर सकते हैं फिश का अपने यहाँ पर फ्रेश वाटर के अंदर। उसके बाद आता है ब्रैकिश वाटर। ब्रैकिश वाटर होता है सॉल्टी वाटर, ठीक है, जैसे सी वाटर हो गया, एस्चुरीज हो गई। एस्चुरीज कौन सी होती है? जहां पर सी और रिवर आसपास मिलते हैं। फिर आती है दूसरी कैटेगरी फिशिंग की, इनलैंड फिशरी। इनलैंड फिशरी हो गई लैंड के ऊपर, पॉन्ड्स और रिवर्स, इनसे चाहे आप कैप्चर करो चाहे आप इसे कल्चर करो, तो इनलैंड फिशरीज आ गई इसके अंदर। तीसरी होती है एक्वाकल्चर। अब एक्वाकल्चर में खाली फिश ही नहीं होती, जितने एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं उन सबकी रियरिंग होती है, उन सबकी हम इसके अंदर कल्चर करते हैं। So growing of various type of aquatic organism. अब इसके अंदर पर्ल, शेल्स, ऑयस्टर, ये सब कुछ इंक्लूड होता है। जितनी भी हमारी फार्मिंग है जो वाटर से रिलेटेड है, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड है, वो सारी एक्वाकल्चर के अंदर आती है। आपने देखा होगा जो पर्ल्स होते हैं, जो व्हाइट पर्ल्स होते हैं, वो ऑयस्टर के अंदर किए जाते हैं, तो इसकी भी फार्मिंग होती है, पर्ल फार्मिंग भी होती है, तो इसके लिए भी बहुत केयर करना पड़ता है, तो वो भी सारी इसी के अंदर आती है। इसमें भी दो तरीके की होती है, growing of various type of aquatic organism in water bodies, तो उसको वो किसके अंदर आता है? एक्वाकल्चर। अब इसमें सभी कुछ आ सकता है, ऑर्गेनिजम्स भी आ सकते हैं और आपका ऑयस्टर भी आ सकता है, ठीक है। तो ऑर्गेनिज्म वर्ड मैंने आपको पहले भी बताया था किसके लिए यूज करते हैं, प्लांट और एनिमल बोथ के लिए। तो एक्वाकल्चर के अंदर दोनों चीजें आ सकती हैं। इसमें होता है मैरीकल्चर और फ्रेश वाटर कल्चर। तो इसमें भी मैरीकल्चर हो गया, marine fish is culture in coastal area. Coastal area में अभी ज्यादा अंदर तो सी में हम जा नहीं सकते हैं कल्चर करने के लिए, तो जो कोस्टल एरियाज होते हैं वहां पर मैरीकल्चर किया जाता है। फ्रेश वाटर कल्चर, अब फ्रेश वाटर कल्चर जो है ये फ्रेश वाटर जो हमारी इनलैंड जो फिशरी होती है ये उसी का पार्ट हो गया। तो इनको आर्टिफिशियली इनको रियर करना, आर्टिफिशियली इनको ब्रीड भी कर सकते हैं हम, इनके ऊपर वर्क होता है, तो ये सारा एक्वाकल्चर के अंदर आता है। तो बड़ी बड़ी जो फिशरी इंडस्ट्रीज होती हैं वो एक्वाकल्चर को फॉलो करती हैं। So these are the one is marine fishery, second is inland fishery and third is aquaculture. Now let's come to the fourth and the last part of types of fishery. और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, composite fishery, very very important. अब हम जो फोर्थ पार्ट करेंगे, लास्ट टाइप ऑफ हमारा जो फिशरी का मेथड है that is composite fish culture. Very very important method, please इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, यूजुअली एक आध क्वेश्चन इसके ऊपर मिल जाता है। पॉलीकल्चर ऑफ फिश, अभी तक हम जो पढ़ रहे थे कि एक डिफरेंट वेराइटी ऑफ फिश के ऊपर हम ब्रीडिंग के ऊपर वर्क कर रहे थे, इसके अंदर हम क्या करते हैं, मल्टीपल हम फिश लेते हैं और उनको हम एक उसमें पॉन्ड में रियर करते हैं, ग्रो करते हैं। अब मल्टीपल फिश के लिए आप कहोगे कि भाई एक हर फिश तो फिर आपस में लड़ेंगी खाने के लिए भी, स्पेस के लिए, अगर एक पॉन्ड के अंदर डाल दिया एक फिश दूसरी फिश को भी खा लेगी, तो इसमें तो दिक्कत हो जाएगी हमारी मल्टीपल उसमें। इसको हम बहुत टेक्निकली और बहुत दिमाग के साथ करते हैं। तो इसके अंदर क्या करते हैं, हम फिश जो लेते हैं उनकी फीडिंग हैबिट्स अलग अलग होती है। अब फॉर एग्जाम्पल आपको मैं देती हूँ, अगर एक दो बच्चे हैं, एक वेज खाता है एक नॉन वेज खाता है, तो अब जो वेज खाने वाला है वो नॉन वेज नहीं खाएगा, जो नॉन वेज खाने वाला है वो वेज नहीं खाएगा। तो ऑब्वियसली अगर हम उनको दो टिफिन में दे रहे हैं तो उनकी आपस में लड़ाई नहीं होगी। पर अगर हमने दोनों को भूख लगी और हमने एक ही टिफिन वहां पर रख दिया और दोनों के अंदर सेम फूड है जो दोनों खाते हो, तो दिक्कत हो जाएगी, वहां पर लड़ाई होगी। पर अगर दोनों की ही हम अलग अलग फीडिंग करके रख रहे हैं, उनका अलग अलग फूड प्रोवाइड करके रख रहे हैं, तो उनके बीच में कोई दिक्कत नहीं आने की। सेम यही कंडीशन होती है कंपोजिट फिश कल्चर के अंदर। इसमें हम 5 या 6 टाइप की फिशेस लेते हैं डिफरेंट टाइप की, और उनको हम पॉन्ड के अंदर एक साथ ग्रो करते हैं। अब फूड भी उनका जो होता है और वो इस पर डिपेंड करता है कि उनका जो फीडिंग हैबिट्स है वो अलग अलग होनी चाहिए, और उनको जो रहने की जगह है वो भी कंफर्टेबल फील करें अलग अलग हिसाब से। तो इसके लिए हम जो यूज करते हैं that is composite fish culture. तो ये टेक्निक हम दिमाग में लेकर चलते हैं। तो देखते हैं क्या होता है पॉलीकल्चर ऑफ फिश। पॉलीकल्चर का मतलब हो गया जिसमें हम एक से ज्यादा फिश को रियर करते हैं, कल्चर करते हैं। It is advantages, advantage एक साथ इतनी सारी फिशेस की वैरायटी को हम ब्रीड कर रहे हैं, इकोनॉमिकल, प्रॉफिटेबल फ्रॉम बिजनेस। तो जो बड़े बड़े फिशरीज इंडस्ट्रीज होती हैं वो यही कंपोजिट फिश कल्चर को अडेप्ट करती है।
5 और 6 species of fast growing fish are culture. 5 या 6 डिफरेंट टाइप की स्पीशीज हम ले लेते हैं और उनको एक साथ कल्चर कर देते हैं, ठीक है, एक सिंगल पॉइंट पे, एक सिंगल प्लेस पे। तो हमारे को ना तो जगह अलग अलग लेनी की अलग अलग फिश के लिए अलग, और फूड भी हमने एक ही जगह डाल दी है क्योंकि सबकी फीडिंग हैबिट्स ही अलग है, तो जो जिसका जो खाना होगा वो उसी के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करेगा, दूसरे के खाने के साथ उसकी कोई लड़ाई झड़ाई नहीं होगी। तो 5-6 species of fast growing fish are culture in a single point. एक ही सिंगल पॉइंट पे हम 5-6 स्पीशीज ले लेते हैं फिश की और उन्हें कल्चर करते हैं, which do not compete with each other, जो एक दूसरे से लड़ाई नहीं करते, फॉर स्पेस एंड न्यूट्रिशन, जगह के लिए और न्यूट्रिशन के लिए। They live in distinct zone, वो अलग अलग जोन पे रहते हैं इनसाइड the pond, ठीक है, and have different feeding habits. अलग अलग जोन में रहते हैं पॉन्ड के अंदर और उनकी फीडिंग हैबिट्स भी अलग अलग होती है। अब जब उनका जोन अलग है, रहने की जगह अलग है, अब पॉन्ड तो ऊपर से नीचे लेकर बहुत गहरा होता है, ठीक है ना, डेप्थ में होता है, तो उनकी फीडिंग हैबिट्स भी अलग है, जोन भी अलग है, तो ना तो रहने की लड़ाई और ना ही खाने की लड़ाई, तो इनका जो होता है सॉल्यूशन हो जाता है। अब एक एग्जाम्पल के साथ मैं आपको पूरा एक्सप्लेन कर देती हूँ कि कंपोजिट फिश कल्चर बेसिकली होता कैसे। ओके, मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रही हूँ कंपोजिट फिश कल्चर का। तो पॉन्ड्स के अंदर डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हो गए, हमने 3 पार्ट्स में पॉन्ड को डिवाइड कर दिया। एक हो गया सरफेस टॉप लेवल, एक हो गया कॉलम फीडर बीच का हो गया, और एक सबसे बॉटम फीडर। तो हमने इसमें 5 कैटेगरीज ले ली फिश की, 5 वेराइटीज ले ली फिश की। सिल्वर कार्प जो कि फाइटोप्लैंक्टन के ऊपर फीड करते हैं, ये एक तरह के प्लांट्स होते हैं, एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं। काटला जो होती है वो जू प्लैंक्टन के ऊपर फीड करती है। फिर कॉलम फीडर जो है वो डेट्रिटस के ऊपर फीड करते हैं। ये क्या होता है, वेस्ट प्रोडक्ट जो किसी भी चीज के डिकम्पोज होने से बनता है और पॉन्ड्स के अंदर पाया जाता है, उसके ऊपर फीड करते हैं। तो मृगनाल होती है वो बिल्कुल बॉटम में पाई जाती है, फीड्स ऑन डेट्रिटस, ये भी उसके ऊपर फीड करते हैं वेस्ट प्रोडक्ट्स के ऊपर। और कॉमन कार्प जो है वो ऑमनीवोर्स है, वो दोनों तरीके से कर लेते हैं। अब देखिए इनके रहने का एरिया अलग अलग हो गया, ये सरफेस पे पाई जाती है, ये कॉलम में पाई जाती है, और ये मिडिल एरिया में पाई रहती है, और ये बॉटम फीडर होती है। अब ये चाहे घूम भी रही है, कुछ भी कर रही है, पर ये अपने फीडिंग के लिए, अपने फूड के लिए कहाँ पर डिपेंडेंट है। तो सबकी जो फूड हैबिट्स है वो टोटली डिफरेंट है। तो इसकी जो फूड हैबिट है वो इसको नहीं चाहिए, जो इसका फूड है वो इसको नहीं चाहिए। तो इनकी आपस में इसके लिए तो एक लड़ाई होगी नहीं, सर्वाइवल के लिए आपस में लड़ेंगी नहीं, एक दूसरे को खाएंगी नहीं, क्योंकि एक दूसरे के ऊपर फीड नहीं करती है। तो इस तरीके से इनको ना तो फूड के लिए एक दूसरे के साथ कॉम्पीट करना पड़ता है और ना ही स्पेस के लिए, क्योंकि इनका रहने का एरिया, पाए जाने का एरिया और खाने का area total, feeding habits totally अलग है। तो इस टाइप के कल्चर को हम कहते हैं कंपोजिट फिश कल्चर। अब इसकी एक दिक्कत आती है, इसके अंदर एक डिसएडवांटेज है, disadvantage of composite. Many of this fish breed during monsoon. अब इसमें से बहुत सारी फिशेज ऐसी होती हैं जो सिर्फ मानसून सीजन में ही ब्रीड करती हैं। तो अब उनके लिए जरा दिक्कत आती है, हमारे को एनवायरनमेंट वैसा मेंटेन करके रखना पड़ता है जो थोड़ा सा इकोनॉमिकली हमारे को एक्सपेंसिव पड़ जाता है। तो मैनी ऑफ these जो फिशेज होती हैं इनका एक ब्रीडिंग सीजन होता है जिसमें वो एग्स ले करती हैं, तो that is required, वो मॉनसून सीजन होता है। जैसे आपका जून जुलाई वाला जो मंथ होते हैं ये मॉनसून सीजन कहलाता है। तो यहाँ पर इनको बहुत सारी फिशेज, तो ये इसका डिसएडवांटेज है। बाकी सारे हमारे लिए फायदा ही है कि ना तो ये आपस में लड़ेंगी स्पेस के लिए और ना ही फूड के लिए लड़ेंगी, क्योंकि इनका रहने का एरिया और फीडिंग हैबिट्स टोटली अलग है। तो I hope आपको fish production के बारे में जो बेसिक चीजें मैंने आपको बताई वो समझ में आ गई होंगी। अब हम नेक्स्ट करेंगे बी कीपिंग के बारे में। So last topic of this chapter is bee keeping. अब बी कीपिंग के अंदर हमारे को क्या करना है, बी कीपिंग हम करते क्यों हैं? अब ये मधुमक्खियों को हमारे को पालने की क्या जरूरत पड़ी है? सबको पता है इसके लिए सबसे बेसिक जो रिक्वायरमेंट होती है हनी। हनी जितना ज्यादा विस्कस होता है उतना ज्यादा प्योर होता है। हनी की बहुत सारी मेडिसिनल इंपॉर्टेंस भी है, हमारी स्किन के लिए अच्छा होता है, अगर स्किन पे लगाएं खाएं तो हमारे स्टमक के लिए अच्छा होता है। शुगर पेशेंट अगर शुगर की जगह हनी को यूज करे तो उनके लिए हार्मफुल नहीं होता, इफेक्टिव होता है। तो बहुत सारी रेमेडीज में हम हनी का यूज करते हैं। सो बेसिकली बी कीपिंग हम करते किसके लिए? To get honey, wax and poison of bee. जो बी का पॉइजन होता है वो भी बहुत सारी चीजों में एज अ रेमेडी यूज में आता है, मेडिसिनल पर्पस में यूज में आता है, मेडिसिन में यूज किया जाता है उसके पॉइजन को। वैक्स को हम एज अ मेडिसिन और बहुत सारी उसमें यूज करते हैं, जो हमारे कॉस्मेटिक्स होते हैं उसमें बी वैक्स का यूज किया जाता है, तो that is also very useful. और हनी का तो सबको इंपॉर्टेंस पता ही है। तो बी कीपिंग हम इन तीन पर्पसेस की वजह से करते हैं। Then कुछ इंडियन स्पीशीज के मैंने यहाँ पर नाम बताए हैं, ये आपको मालूम होने चाहिए। एपिस जो है इसकी स्पीशीज का मेन नेम होता है और जो सेकंड होता है वो हम स्मॉल्स में लिखते हैं। Apis cerana, Apis indica, Apis dorsata, ठीक है, स्मॉल्स। तो ये सारी इंडियन स्पीशीज हैं इनकी। Then Italian species जो सबसे ज्यादा रियर की जाती है हनी प्रोडक्शन के लिए इंडिया में, वो है Apis mellifera. It is an Italian honey bee. तो इसको हम यहाँ पर इंडिया में रियर करते हैं। सबसे ज्यादा पॉपुलर जो बी है that is Apis mellifera, it belongs to Italy, Italian honey bee. तो commonly reared in India. Then जो इनकी कॉलोनी होती है जहाँ पर पूरा इनका ग्रुप रहता है, जिसे छत्ते के अंदर जो जिसे हम कहते हैं, तो उसके अंदर जो होता है एक क्वीन होती है, क्वीन एक ही होती है, रानी एक ही होती है, रानी मक्खी एक ही होती है। 40,000 टू 10,000 उसके अंदर वर्कर्स होते हैं। उनका काम क्या होता है, जाकर फ्लावर्स के ऊपर से नेक्टर को कलेक्ट करके लाना, ताकि पॉलन ग्रेन्स में से उनको नेक्टर को कलेक्ट करके लाना उन पॉलन से, और उससे हम हनी की प्रोडक्शन करते हैं। तो ये कुछ काम नहीं करती, क्वीन कोई काम नहीं करती, इसका सिर्फ एक काम होता है टू ले एग्स। और जितना ज्यादा एग ले करेंगे उतने ज्यादा वर्कर्स होंगे, उतना ज्यादा हनी बनेगा।
तो हनी जो क्वीन होती है ये सिर्फ एग लेइंग का काम करती है और ये कोई काम नहीं करती। बाकी सारे जो काम करते हैं वो बेचारे करते हैं वर्कर्स। वर्कर हर जो हाइव होता है, बी हाइव होता है, उसमें 40,000 टू 10,000 के बीच में वर्कर होते हैं। और उसके अलावा होते हैं ड्रोन्स। ड्रोन्स क्या काम करते हैं, जो इनके साथ फर्टिलाइज करके हनी बी के साथ एग प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। ठीक है, तो ये जो इनकी कॉलोनी का जो स्टेटस होता है वो ये होता है। उसके बाद आता है पॉस्चरस। पॉस्चरस क्या होता है ये हमें मालूम होना चाहिए। पॉस्चरस बेसिकली होता है कि जिस भी फ्लावर या जिस से ये नेक्टर कलेक्ट करके लाते हैं, जिस भी फ्लावर से ये नेक्टर या पॉलन कलेक्ट करके लाते हैं हनी बीज जो है, वो हम उसको कहते हैं posturous. So the availability of the flower for nectar and pollen collection for honey bee is known as posturous. अब क्वालिटी इसकी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, किस चीज पे डिपेंड करेगी। अगर जितना ज्यादा अच्छा फ्रूट होगा, जितना मीठा फ्रूट का फ्लावर होगा, जैसे मैंगो, लीची, ये सब इसके अंदर इंक्लूड होते हैं, एप्पल, कोकोनट, इन सब के फ्लावर्स में से ये, तो जितना ज्यादा स्वीटनेस उसके अंदर होगी उतना अच्छी वैरायटी का हनी बनेगा। तो ये डिपेंड करता है पॉलन जहां से कलेक्ट कर रहे हैं या नेक्टर कौन से फ्लावर से कलेक्ट कर रहे हैं, ये इस चीज को बताता है कि इनकी जो क्वालिटी है हनी की वो कितनी अच्छी होगी। So the quality and the taste of the honey is determined by the kind and the quality of the postures. ठीक है, फिर उसके बाद है एपायरी। एपायरी वो जगह होती है जहां पर बी हाइव्स को रखा जाता है और बीज को रियर किया जाता है। किस लिए रियर किया जाता है? ताकि हमारे को हनी और बाकी सारे प्रोडक्ट्स उनसे मिल सके। तो ये बेसिक चीजें थी आपको जो बी कीपिंग के बारे में मालूम होनी चाहिए। एक तो किस चीज के लिए हम इनको बी कीपिंग करते हैं और इंडियन स्पीशीज कौन सी है, इटालियन स्पीशीज जो सबसे ज्यादा फेमस है मैंने आपको बता दिया, एपिस मेलिफेरा। Then एक क्वीन होती है 40 to 10,000, इसके अंदर वो वर्कर्स होते हैं। पॉस्चरस के लिए हम इसको वो करते हैं। Availability of the flower for the nectar, pollen grain for honey bees, the quality and the taste of the honey bees determined by the kind of quality of the posturage. कैसा फ्लावर हम यूज कर रहे हैं नेक्टर कलेक्शन के लिए, ये हनी बीज यूज कर रही है, हम तो नहीं ये यूज कर रही हैं, तो वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, उतने ही अच्छी क्वालिटी का हनी प्रोड्यूस होता है। एपायरी अ प्लेस जहां पर वो उनको रखा जाता है, बी हाइव्स को रखा जाता है। बी हाइव क्या हो गया? मधुमक्खी का छत्ता। तो अब इसका लास्ट टॉपिक है कि हम बीज को हम इसके अंदर हम कौन कौन सी वेराइटीज को जब हम इसको ब्रीड करते हैं तो उनकी कौन कौन सी करेक्टरिस्टिक्स को हमारे को दिमाग में रखना चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, लास्ट टॉपिक है इसके अंदर कि हम कौन कौन सी डिजायरेबल करेक्टरिस्टिक्स हम देखते हैं। इससे पहले भी हमने एग लेयर्स के अंदर भी हमने देखी थी, ब्रॉयलर्स के अंदर भी देखी थी हमने कि कौन कौन सी करेक्टरिस्टिक्स के ऊपर हमें ब्रीडिंग के टाइम पे, ऐसे कैटल्स के अंदर भी देखी थी हमने, क्रॉप्स प्रोडक्शन के अंदर भी देखते हैं कि कौन कौन सी वेराइटीज। ऐसे ही हम बीज के अंदर भी देखते हैं कि कौन कौन सी करेक्टरिस्टिक्स हैं जो हमें ब्रीडिंग के टाइम पे ध्यान रखनी चाहिए ताकि एक अच्छी हमारी हनी प्रोडक्शन हो और जो ब्रीड डेवलप हो रही है वो अच्छी क्वालिटी की ब्रीड वेराइटी डेवलप हो। ठीक है, तो हमें कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स ध्यान में देने चाहिए बी की वेराइटी को इम्प्रूव करने के लिए? सबसे पहले बी should be stingless, वो काटे नहीं, काटे भाई अब जो जितना ज्यादा काटने वाली होंगी, स्टिंग वाली होंगी उनके, तो वहां पर जो वर्कर्स काम कर रहे होंगे, जो हनी निकालते हैं या जिनको रिमूव करते हैं, उनके लिए उतना जो काम है वो उतना आसान हो जाएगा। तो they should be stingless. Sting का मतलब क्या होता है? डंक मारना। तो उनका डंक जो होता है, डंक नहीं होना चाहिए। They should breed well, breed अच्छी तरीके से करें, जितनी ज्यादा उनकी प्रोडक्शन होगी, ब्रीडिंग होगी, उतना ज्यादा हनी प्रोड्यूस होगा। Produce more honey and wax, और ज्यादा हनी और वैक्स उनको प्रोड्यूस करना चाहिए। जो जितनी क्वांटिटी में हनी और वैक्स प्रोड्यूस करेगा वो उतनी अच्छी क्वालिटी की ब्रीड की वो होगी। तो भाई अब अगर आप ये सोचिए हनी की प्रोडक्शन ज्यादा हो रही है, कम टाइम के अंदर ज्यादा हनी और वैक्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो हमारे को वही ब्रीड तो रिक्वायर्ड होगी। Stay for longer period in the beehive. This point is very important कि ज्यादा टाइम तक बी हाइव के अंदर जो बीज रहती हैं, तो जितना ज्यादा बीज अपने बी हाइव में रहेंगी बजाय इधर उधर घूमने के, ठीक है, मॉइस्चर कलेक्ट करके लाई, पॉलन कलेक्ट करके लाई, नेक्टर कलेक्ट करके लाई, उसके बाद उसको हनी प्रोडक्शन के लिए जितना टाइम तक बी हाइव में रहेंगी, वहां पर स्टेबल रहेंगी, उतना ज्यादा क्या होगा, हनी की प्रोडक्शन होगी। सो ये डिजायरेबल वेराइटीज है जो हमारे को ध्यान में देनी है बी कीपिंग के टाइम पे। तो फिर से एक बार डिस्कस कर लेते हैं। They should be stingless, stingless होनी चाहिए, ब्रीड वेल, अच्छी ब्रीड करें, जैसे इटालियन ब्रीड हम मोस्टली इंडिया में यूज करते हैं, हालांकि इंडियन ब्रीड्स भी अच्छी हैं, बट जो इटालियन ब्रीड का मैंने आपको नाम बताया था उसको ध्यान रखिएगा। Then produce more honey and wax, ज्यादा हनी और वैक्स प्रोड्यूस करें, हमारे को उसी ब्रीड के ऊपर ध्यान देना चाहिए। Stay for longer period in the beehive, और ज्यादा टाइम तक बी हाइव के अंदर स्टे करें। So these are the characteristics required for the bee keeping. I hope आपको ये चैप्टर कंप्लीटली क्लियर हो गया होगा। ये आज हमने जो तीन टॉपिक्स क्लियर करे हैं तो ये भी आपको क्लियर हो गए होंगे। इन केस आपकी कोई भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को लिखकर भेज सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो please do like it, write your comments at the bottom, और कोई भी क्वेरी हो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Thank you so much. और जिन्होंने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं करा है, इमीडिएटली लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you, bye, take care, have a nice time.